हे हाय नमस्कार। तो जो ग्यारहवीं क्लास की भूगोल की NCERT है जिसका नाम है bhautik bhugol ke mul sidhant, इसको हम लोग आज कंटिन्यू करेंगे। और इसका जो Chapter-6 है उसमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है मृदा निर्माण, उसको हम लोग यहाँ पे आज पढ़ेंगे। तो Chapter-6 का नाम है भू आकृतिक प्रक्रियाएं। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हमने पहले ही देख ली है और इसका जो लास्ट जो टॉपिक है वो है मृदा निर्माण, Soil formation. तो इसमें हम लोग देखेंगे कि जो मृदा है वो होती क्या है, ये बनते कैसे है, इसका बनने का जो प्रक्रिया है वो क्या क्या है, इसको क्या कौन कौन से कारक या फैक्टर्स जो है वो प्रभावित करते हैं, इन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे आज कवर करेंगे। तो देखते हैं इसको। सबसे पहले समझिए कि जो मृदा है, अगर उससे पूछे कि मृदा का डेफिनेशन आपसे पूछ ले मिट्टी का, तो क्या है वो। तो मृदा जो है वो धरातल पर प्राकृतिक तत्वों का जो नेचुरल एलिमेंट्स है उसका एक कलेक्शन है, उसका एक समुच्चय है, जिसमें क्या होता है कि जीवित पदार्थों तथा पौधों को पोषित करने की क्षमता होती है। यानी कि मिट्टी जो है वो प्राकृतिक तत्वों का समुच्चय है जिसमें क्षमता है किसको, जीवित पदार्थों को तथा पौधों को पोषित करने की। कैसे, देखिए मिट्टी में बहुत सारे जीव रहते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए केचुआ ले लीजिए, तो केचुआ को ये पोषण प्रदान करता है, उसी पे मिट्टी पे जीता है ये। पौधे हैं तो जितना भी सारे पौधे हैं वो मिट्टी के पे ही उगते हैं और उसी से जो है पोषण प्राप्त करते हैं, तो इस ये पोषण करता है वो। तो एक सिंपल सा एक डेफिनेशन की तरह आप देख सकते हैं इसको। बाकी आगे है कि मिट्टी जो है एक गत्यात्मक माध्यम है। मतलब क्या है इसका, एक होता है स्थिर और एक होता है गति, गत्यात्मक। तो स्थिर का मतलब जो जिसमें परिवर्तन नहीं हो रहा हो, गत्यात्मक का मतलब क्या है कि जिसमें लगातार जो है वो परिवर्तन यानी चेंजेस जो है वो लगातार होते रहते हैं। तो मिट्टी में भी लगातार जो है परिवर्तन होते रहते हैं। आज अगर मिट्टी कुछ और है, इसमें जो आपका जो मिनरल्स वगैरह है जो भी है, तो कल हो सकता है कि कल मतलब सौ मतलब कुछ वर्षों के बाद जो है वो, वो बिल्कुल जो है उसकी प्रॉपर्टी जो है बिल्कुल बदल सकती है। इसमें बहुत सी रासायनिक, भौतिक एवं जैविक क्रियाएं जो है वो लगातार अनवरत जो है वो चलती रहती है, इसी कारण से इसमें बदलाव होता रहता है। मिट्टी जो है वो अपक्षय अपकर्ष का परिणाम है। अब अपक्षय अपकर्ष क्या है, देखिए ये शब्द पहले तो बिल्कुल गलत है दिया हुआ बुक में, ये सिर्फ अपक्षय लिख देता या फिर लिखता कि ये पदार्थों के विघटन का परिणाम है। कुछ चीजें NCERT में आपको ये माननी पड़ेगी कि Hindi के किताबों में इतनी ज्यादा वाहियात शब्द का प्रयोग किया गया है जिसका कोई मतलब नहीं है, जबकि अंग्रेजी वाले बुक में आप देखेंगे तो इस शब्द का, पूरे शब्द का मतलब एक ही वर्ड में दिया गया है, डिके। डिके का मतलब कोई भी समझ सकता है ना कि टूटना फूटना किसी का, ठीक है, विघटित होना। तो सिंपल समझिए कि मिट्टी जो है वो पदार्थ के टूटने फूटने से या पदार्थ के अपघटित होने हो, होती है, उसका परिणाम है मिट्टी, उसी से बाद में आ, मिट्टी बनती है। इसको अपक्षय अपकर्ष भी आप कह सकते हैं Hindi के किताब के अनुसार। ये वृद्धि का एक माध्यम भी है, यानी मीडियम ऑफ ग्रोथ है। इसका मतलब क्या है कि ये एक माध्यम के रूप में काम करता है वृद्धि के, जिसमें कि आपके जैसे पौधे हैं तो पौधे मिट्टी में वृद्धि करते हैं, पहले बीज होते हैं वो छोटे पौधे बनते हैं, फिर वो वृक्ष बन जाते हैं। इस तरह से जीव जंतु रहते हैं तो वो, वो भी ये सारी चीज़ें, जैसे केचुआ बचुआ हो गए, वही सारी चीज़ें जो हमने पहले देखे। तो एक मिट्टी जो है वो मीडियम ऑफ ग्रोथ भी है। अगर कहीं पे आपको बोलना हो तो आप ये चीज़ें ऐड कर सकते हैं, थोड़ा वैल्यू एडिशन हो जाएगा।
मिट्टी जो है उसकी जो विशेषताएं हैं वो मौसम के साथ जो है हमेशा बदलती रहती है, यानी कि एक परिवर्तनशील तत्व है और विकास उन्मुखी तत्व है, यानी कि ये अपने आप को डेवलप करती रहती है। टाइम जैसे जैसे बीतेगा तो मिट्टी जो है वो और ज़्यादा परिपक्व या फिर जो मैच्योर है वो होती जाएगी। मिट्टी जो है वो ठंडी हो सकती है, गर्म हो सकती है, सूखी हो सकती है यानी शुष्क हो सकती है, या फिर आर्द्र या फिर नम हो सकती है। ये किसी भी ठंडी मतलब जहाँ पे ठंडे प्रदेश होंगे वहाँ पे जो मिट्टी होगी ठंडी होगी, जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा जिन क्षेत्रों में वहाँ की मिट्टी गर्म होगी, रेगिस्तानी क्षेत्रों की मिट्टी शुष्क होगी, और जहाँ पे वर्षा होगी वहाँ की मिट्टी जो है आर्द्र हो सकती है। ये सारी चीज़ें बेसिकली हो सकती है। अगर मिट्टी बहुत ज़्यादा ठंडी हो, बहुत अधिक ठंडी हो, या फिर बहुत ज़्यादा शुष्क हो, उसमें नमी की मात्रा बिल्कुल कम हो, तो इसमें जो जैविक क्रियाएं हैं, जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है, वो या तो बिल्कुल कम होगी, मंद होगी, या फिर नहीं होगी, बंद हो सकती है। ठीक है, यानी कि अगर ये सारी जैविक प्रक्रियाएं अगर उसमें मंद होगी या फिर बहुत स्लो होगी, तब उसमें जो पत्तियां या घासें अगर गिर करके सूखेंगे, जो भी मिट्टी पे घास होंगे और जो भी वहाँ पे वृक्ष वगैरह होंगे, उसकी जो पत्तियां मिट्टी पे गिरेगी तो ये सड़ेगी नहीं, क्योंकि जैविक प्रक्रियाएं बिल्कुल मंद है। जैविक प्रक्रिया मतलब क्या है कि जो जीव है वो सड़ाने के का जो काम करते हैं उसको जैविक प्रक्रिया बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें नहीं होने के कारण वहाँ पे जो ये जैव पदार्थ होंगे वो काफ़ी मात्रा में इकट्ठे हो जाएंगे और कह सकते हैं कि वो बढ़ जाते हैं वहाँ पे। सिंपल चीज़, ह्यूमस की मात्रा वहाँ पे बढ़ जाएगी ठंडे प्रदेशों में। अभी देखेंगे इसको अभी डिटेल में आगे कैसे ये बढ़ता है। मिट्टी का जो रसायन है, यानी कि उस पर जो केमिकल्स होते हैं, उसमें जो जैव पदार्थ की मात्रा होती है, जैव पदार्थ मतलब जो ऑर्गेनिक मैटर होते हैं, जैसे कि पत्तियां हो गई, कुछ जंतु वगैरह वहाँ पे मरते हैं तो उसके जो मृत अवशेष होते हैं वो जैव पदार्थ का निर्माण करते हैं। उसका जो टेम्परेचर हो गया, जो वहाँ पे मिट्टी में टेम्परेचर पाया जाएगा, वहाँ पे जो नमी पाई जाएगी, जो पेड़ पौधे होंगे और जो वहाँ पे प्राणी जात होगा, यानी कि फ्लोरा एंड फाउना, प्राणी जात का मतलब जो जीव होगा वहाँ पे मिट्टी में, जो पेड़ पौधे वहाँ पे उगेंगे, ये सब जो है वो मौसम और समय के साथ जो है वो परिवर्तित होते रहते हैं मिट्टी में। ठीक है, ये सारी चीजें, यानी कि जो मिट्टी है वो जलवायु की दशाओं, भूआकृति मतलब जो लैंडफॉर्म है, कहीं पे भूआकृति का मतलब है कि पहाड़ी एरिया है या फिर मैदानी एरिया है, वो जो वनस्पतियां हैं उसके साथ जो है अनुकूल होती रहती है, मतलब वो जब बदलेंगे तो वही बदल जाएगा। यानी कि जब अगर इन दशाओं में परिवर्तन होता है तो मिट्टी की भी, मिट्टी का जो गुण होगा, मिट्टी के जो आंतरिक दशाएं होगी वो भी क्या होगी, वो परिवर्तित हो जाती है। सिंपल चीजें हैं, ज्यादा इसमें लोड लेने का दिमाग पे जरूरत नहीं है। फिर क्या है, अब है कि मिट्टी के निर्माण की प्रक्रिया को समझते हैं, मृदा जनन को। मिट्टी के निर्माण की जो प्रक्रिया है अंग्रेजी में उसको बोलते हैं पीडोजेनेसिस, हिंदी में बोलते हैं मृदा जनन। तो ये जो मृदा जनन है बेसिकली वो प्रमुख रूप से अपक्षय पर निर्भर करती है। हालांकि अपक्षय के अलावा इसमें अपरदन भी होता है, पर शुरुआत में क्या होता है कि चट्टान होती है कोई, तो चट्टान जो है शुरुआत में जब अपक्षय क्या है मैंने आपको बताया था, ये तो इस पर डिटेल वीडियो है, आप जाकर के देख सकते हैं। सिंपल समझिए कि चट्टानें अगर अपने स्थान पर टूट जाए तो उसको बोलेंगे हम लोग अपक्षय। तो अपक्षय के बाद जो है जब टूटेगी तो फिर इसको जो प्रवाहित जल वगैरह होगी, हवा होगी, इसको बहा करके ले जाएगी, तो वो प्रक्रिया कहलाएगी अपरदन कहलाती है। यानी कि अपक्षय जो है वो अस्थायी होती है, एक जगह पे होती है। अपरदन जो है वो गतिक प्रक्रिया है, वो उसमें गति पाया जाता है, मूवमेंट पाया जाता है। अपक्षय में ये चीज़ नहीं होती है।
तो जो मिट्टी का निर्माण है उसका जो फर्स्ट स्टेप है वो है अपक्षय। ठीक है, अपक्षयित पदार्थों की गहराई यानी कि जो अपक्षयी प्रवार होता है, अपक्षयी प्रवार का मतलब क्या होता है कि अपक्षय के कारण ये चट्टान अगर टूट जाए, छोटे छोटे कणों में बन जाए, तो ये ये इस तरह से आपका एक ढेर की तरह यहाँ पे जमा हो जाएगा, वो जो अपक्षयित जो चट्टान के कण जो होंगे। तो ये जो कण की जो गहराई होगी वो गहराई से लेकर के जितने भी गहराई होगी उसको बोलते हैं हम लोग अपक्षयी प्रवार है, यही अपक्षयी प्रवार है। ठीक है, तो सिंपल चीज है। तो ये जो अपक्षयी प्रवार है यही वो मूल पदार्थ है जिससे बाद में जो है वो और भी ज्यादा महीन होकर के टूटेगी और इससे जो है मिट्टी का जो है वो या फिर मृदा का जो है वो निर्माण होता है। ठीक है, तो यही वो मूल पदार्थ है जिससे वो बनता है। सबसे पहले आप देखिए इसका स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, इसको फर्स्ट स्टेप मानते हैं। सबसे पहले क्या होता है कि आप मानिए कि ये जो ये चट्टान टूटी, ये चट्टान टूट करके यहाँ पे मैं फिर से बनाता हूं इसको मिटा करके, एक मिनट, हाँ मैं यहाँ पे छोटे छोटे कण एक तरह से यहाँ पे बना देता हूँ। ठीक है, एक सतह को एक, एक, एक क्षेत्र मान लीजिए यहाँ पे इस तरह से अभी मिट्टी का निर्माण नहीं हुआ है पर चट्टानों के छोटे छोटे टूटे हुए कण है यहाँ पे। अब सबसे पहले क्या होता है कि यहाँ पे वर्षा वगैरह होगी, ठीक है, वर्षा वगैरह होती है तो थोड़ी बहुत नमी आती है और नमी आने से जो है वहां पे क्या होता है कि बहुत निम्न कोटि के पौधे, जैसे कि आपका जैसे काई हो गया जिसको मॉसेस बोलते हैं, लाइकेन हो गया, शैवाल यानी ये सारी चीजें वहां पे उगेगी थोड़ी बहुत मात्रा में, और कुछ बैक्टीरिया जो सूक्ष्म जीव है वो वहां पे उगने से वहां पे मतलब कि रहने मतलब कि शुरू हो जाएंगे, और थोड़े बहुत छोटे छोटे जीव, एकदम जो छोटे जीव होंगे वहां पे सूक्ष्म जीव भी समझ लीजिए, वो सारे जीव जो है वहां पे अपना धीरे धीरे वहां पे इसमें जो जो कण है पत्थरों के वहां पे अपना आश्रय बनाएंगे। फिर जो क्या होगी कि ये जो आपका शैवाल है, जो लाइकेन है, वो जब मृत हो जाएंगे, ठीक है, वो जब मृत होंगे और ये जो जीव होंगे वो जब मृत होंगे तो उनके अवशेष को बोलेंगे हम लोग ह्यूमस, यानी कि जो भी जैव पदार्थ जब वहां पे मरते हैं और विघटित होते हैं तो उसको हम लोग उससे ह्यूमस का निर्माण होता है। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्या होगा, एक पतली सी मिट्टी की तरह, पर वो मिट्टी नहीं होगी, वो एक्चुअली क्या होगा, ह्यूमस होगा, वो जैव पदार्थ होंगे, वो वहां पे उसका एकत्रीकरण होगा। फिर क्या होता है अगले स्टेप में, मैं इसको फिर से यहाँ पे बना देता हूं। ठीक है, यहाँ पे थोड़ी बहुत ह्यूमस की लेयर आ गई यहाँ पे। फिर यहाँ पे क्या होगी, जब थोड़ा बहुत ह्यूमस यहाँ पे हो जाएगा तब यहाँ पे छोटी छोटी घासें और फर्न्स वगैरह जो है उगने लगती है। फिर जब वर्षा वर्षा होती है तो ये घासें भी यहाँ पे क्या होगी, मरेंगी, और ये थोड़ा बहुत क्या होगा कि और भी ज़्यादा यहाँ पे जैविक पदार्थ जो है वो महीन जैविक पदार्थ जो यहाँ पे इकट्ठे होंगे। उसके बाद कहीं से पक्षियाँ जो है या फिर हवा में उड़ते हुए अगर पौधों के पेड़ों के बीज आ गए वहाँ पे, तो वहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे अगर बीज पड़ेंगे तो बीज वहाँ पे धीरे धीरे वो पौधों की शक्ल लेंगे। जब बीज उगेंगे तो पौधों की शक्ल लेंगे, ये पौधे बड़े होकर के जो यहाँ पे वृक्ष बनेंगे, और जब ये वृक्ष बनेंगे तो इनकी जो जड़ें होगी वो ये वृक्षों की जड़ें वो सतह तक नीचे आ, आ जाएगी और इस चट्टानों को और जो है छोटे छोटे कणों में वो तोड़ना शुरू करेगी। साथ में यहाँ पे जो बिल बनाने वाले जानवर होंगे, जैसे गिलहरियां रहनी शुरू हो जाएगी, यहाँ पे, ठीक है, और भी जानवर जो है जो खोदते हैं भूमि को, तो वो क्या करेंगे कि जो ये कण होंगे उसको क्या करेगी कि वो कुरेद कुरेद करके खोद खोद करके है ये ऊपर लाएगी, और ऊपर लाने के कारण क्या होगा कि यहाँ पे पदार्थों का इस तरह से पुंज या फिर ढेर इकट्ठा कर देगी। अब ये जो ढेर होगा वो चूंकि पोरस होगा, छिद्र में होगा, उसमें काफी सारे छिद्र होंगे, वो स्पॉन्जी लगेगा देखने में, ठीक है। तो इसके कारण क्या होता है कि इन पदार्थों में अब क्या होगा कि जो जल धारण करने की क्षमता है, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी इसकी जो है, उसमें क्या होगा, उसमें वृद्धि हो जाएगी, उसमें वायु का प्रवेश होगा, और धीरे धीरे यही सारी प्रक्रियाओं के कारण जो है अंततः क्या होगा कि एक परिपक्व मृदा, एक मैच्योर मृदा का जो है, मिट्टी का जो है वो निर्माण होगा। और इसमें काफी सारे जो है खनिज और जैव उत्पाद जो है, ये जैव उत्पाद आपका पता है कैसे होगा, ये सारे जो पौधे वौधे इसमें मृत होंगे, जंतु मृत होंगे, तो उससे जैव उत्पाद यहाँ पे मिलेंगे। और जो खनिज होंगे, खनिज क्या होता है, जो चट्टान होती है, चट्टान में कई सारे खनिज होते हैं। अब ये चट्टान जब टूट करके मिट्टी बनेंगे तो इन मिट्टियों में भी वो सारे खनिज आपके पाए जाएंगे। तो ये एक प्रक्रिया हो गया कि कैसे स्टेप बाय स्टेप क्या होता है कि सबसे पहले वहां पे कुछ नहीं होता, एक अपक्षयी प्रवाह होता है, ठीक है। अपक्षयी प्रवाह पे पहले वही काई वगैरह जो है, शैवाल वगैरह वहां पे उत्पन्न होंगे, फिर वहां पे धीरे धीरे क्या होंगे कि छोटी छोटी घासें उत्पन्न होगी, और घासों के बाद वहां पे वृक्ष उत्पन्न होंगे, और ये फिर है कि वहां पे कुछ जानवर वगैरह रहने शुरू होंगे, और धीरे धीरे जो है इस तरह से मिट्टी का वहां पे निर्माण होगा। देख बेसिक एक स्क्रैच आपको एक आपके दिमाग में मिल गया होगा। फिर कुछ तथ्य है वो देख लेते हैं कि पेडोलॉजी है, मृदा जो विज्ञान है, यानी जिस ब्रांच में हम मिट्टी का अध्ययन करते हैं जिस विषय के अंतर्गत, उसको पेडोलॉजी बोलते हैं। और जो मृदा का अध्ययन करता है, जो मिट्टी का अध्ययन करता है, यानी जो मृदा वैज्ञानिक होता है, उसको हम लोग बोलते हैं पेडोलॉजिस्ट या फिर मृदा वैज्ञानिक या फिर SOIL साइंटिस्ट आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब है कि मिट्टी के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, ठीक है। ये सारे कारक जो होंगे ये मिट्टी के निर्माण को क्या करेंगे, एक तो नियंत्रित करेंगे और उसको प्रभावित करेंगे। तो मूल रूप से जो है वो पांच कारक हैं। कौन कौन? मूल पदार्थ यानी पेरेंट मटेरियल उसका, स्थलाकृति, जलवायु, जैविक क्रियाएं, समय, ये सारे पांच पदार्थ हैं, ये सॉरी पांच कारक हैं। इसको हम लोग बारी बारी से डिटेल में देखते हैं कि क्या है। सबसे पहले मूल पदार्थ या फिर इसको मूल सेल, अंग्रेजी में पेरेंट मटेरियल या फिर पेरेंट रॉक भी इसको बोल सकते हैं। होता क्या है, मैंने आपको बताया कि सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले होती है चट्टानें। चट्टानें क्या होगी, टूटेगी इस तरह से। तो ये जो आप देख रहे हैं फिगर, यही है मूल सेल या फिर मूल पदार्थ, जिससे क्या होगा, मिट्टी का जो है वो निर्माण होता है, ठीक है। बेसिकली आपको एक आइडिया लग गया होगा कि ये चट्टानें ही जो है होती है वो पेरेंट रॉक होती है। होता क्या है कि किसी भी क्षेत्र में जो मिट्टियां होती है उसका निर्माण वहां की मूल सेल से होता है, जो पेरेंट रॉक होता है उससे होता है। पेरेंट का देखिए मूल मैं बार बार क्या क्यों, क्यों, क्यों बोल रहा हूं, पेरेंट का मतलब क्या होता है, जैसे हम जो है, हम लोग जो है हमारे पेरेंट्स से उत्पन्न हुए, उसी प्रकार से मिट्टी जो है जिससे उत्पन्न हो गई, जिस चट्टान से, उसको उसके पेरेंट, उसका उसका जो है पेरेंट चट्टान बोलेंगे, पेरेंट रॉक बोलेंगे, ठीक है, मूल उसको बोलेंगे।
तो ये जब अपक्षयित होगी तो इसके अपक्षय के कारण जो है धीरे धीरे मिट्टियों का निर्माण होता है। मैंने बताया कि अपक्षय के अलावा इसमें अपरदन की भी क्रिया होती है। ये जब चट्टाने कहीं देखिए आप लग रहा होगा ये कहीं और से जो है बहा कर लाई गई है, तो ये कहीं और से बहा कर लाई गई भी हो सकती है या यहीं की चट्टाने भी हो सकती है। तो ये जो इस प्रकार ये जो मूल शैल है, ये जो पेरेंट रॉक है, वो दो तरीके का हो सकता है। या तो उसी स्थान पर अपक्षयित शैल मलबा हो, यानी कि पहले यहीं पे चट्टानें रही होगी और यही चट्टानें यहीं पर टूट करके फिर ये अपक्षयी प्रवाह का निर्माण करेगी या फिर छोटे छोटे कणों का निर्माण करेगी, तो इससे फिर मिट्टी बन सकती है। या फिर यहाँ पे कुछ ना हो और कहीं और से परिवहन की क्रिया द्वारा, यानी पानी के द्वारा, हवा के द्वारा कहीं और से पदार्थ ला करके यहाँ पे निक्षेपित किए गए हो, जमा किए गए हो। मान लीजिए कि ये पदार्थ कहीं बाहर से लाया गया हो, तो दो तरीके का हो सकता है, या तो ये यहीं पे का पदार्थ का टुकड़ा हो या कहीं बाहर से लाया गया हो, तो ये दोनों मूल शैल हो सकती है। ठीक है, अब क्या होगा कि ये जो मिट्टी होता है उसका जो गठन होगा, टेक्सचर उसका, उसकी जो संरचना होती है, उसमें क्या-क्या खनिज उपस्थित होंगे, उसका रासायनिक संयोजन कैसा होगा, ये सब किस पे निर्भर करता है, उसके मूल शैल पे निर्भर करता है। मैंने आपको बताया कि जिस भी प्रकार के खनिज, यानी कि ये जो मूल शैल है, मान लीजिए कि इसमें आपका लोहे की मात्रा ज्यादा है, फिर आयरन की मात्रा ज्यादा है, तो इससे जो मिट्टी बनेगी यहाँ पे, उस मिट्टी में क्या होगी, उस मिट्टी में भी आयरन की मात्रा ज्यादा होगी। अगर इस इस चट्टान में सिलिका की मात्रा ज्यादा है तो इस मिट्टी में, यानी सिलिका एक मिनरल है, खनिज है, तो अगर इस, इस चट्टान में सिलिका की मात्रा ज्यादा है तो इससे जो मिट्टी बनेगी उसमें भी सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी। जाहिर सी बात है कि जो इसका जो भी संरचना होगा, टेक्सचर होगा, ये सारी चीजें उसमें क्या-क्या खनिज होंगे वो सब किस पे डिपेंड करता है, उसका जो मूल शैल होता है उस पर। और जिस प्रकार के भी खनिज मूल शैल में पाए जाते हैं उसी प्रकार के जो खनिज होते हैं उस, उस, उससे जो निर्मित मिट्टी होते हैं उसमें निर्भर करते हैं। ठीक है, उसमें उपस्थित होते हैं। सिंपल सी चीज है, ये ध्यान में रखना है आपको। फिर क्या है कि कह रहा है कि समान आधार शैल पे जो मिट्टियां होगी उसमें अंतर हो सकता है तथा विभिन्न आधार पर एक, एक जैसी मिट्टियां मिल सकती है। देखिए क्या होता है कि मिट्टियों में कई प्रकार के स्तर पाए जाते हैं, लेयर्स पाए जाते हैं। ये सर देखिए, ये एक अलग लेयर है, ये जैसे ऊपर के सबसे जो लेयर होती है उसको हम लोग ओ लेयर बोलते हैं, उसके बाद ए आता है, उसके बाद सबसॉइल आता है जिसको हम लोग बी लेयर बोलते हैं। बस इस समझने के लिए आपको ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना आपको, बस ये समझ लीजिए। जो सबसे ऊपर की लेयर होगी वहाँ पे ह्यूमस वगैरह के कारण जो, जो महीन आपके जो जैव पदार्थ होते हैं, मिट्टी होती है, वो वहाँ पे मिलते हैं। ठीक है, तो मान लीजिए कि मैं कोई एरिया ले लूँ, ये मान लीजिए कि 10 किलोमीटर का लंबा एरिया है। अगर यहाँ पे मूल शैल में अंतर हो, मान लीजिए कि यहाँ, यहाँ पे कोई चट्टाने हो, एक चट्टानों का एक ढेर हो, उस चट्टानों में लोहा के आयरन की मात्रा ज्यादा हो और यहाँ पे कोई चट्टाने हो तो यहाँ पे सिलिका की मात्रा मान लीजिए कि ज्यादा हो, एग्जाम्पल के लिए मैं ले लेता हूँ समझने के लिए। तो अगर इससे मिट्टियां बाद में टूट करके यहाँ पे मिट्टी का निर्माण होगा तो जाहिर सी बात है कि एक ही सतह है, गहराई भी एक ही है, मान लीजिए कि 2 इंच की गहराई है यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे मिट्टी का निर्माण होगा, उसमें क्या होगा कि आयरन की मात्रा ज्यादा होगी और यहाँ पे जो मिट्टी का निर्माण होगा वहां पे सिलिका की मात्रा ज्यादा होगी। यानी कि समान आधार पे एक ही सतह पे जो है वो मिट्टियां जो पाई जाएगी उसमें अंतर हो सकता है। या फिर ये डिफरेंट लेयर है, मान लीजिए कि मिट्टी का ये डिफरेंट लेयर है, आप देख रहे हैं यहाँ पे, अब डिफरेंट लेयर पे भी मान लीजिए कि यहाँ पे भी जो जो चट्टानें होंगी, यहाँ पे जो चट्टानें होंगी वो एक जैसी रही होंगी, जैसे मिट्टी बनी होगी, तो वहाँ पे जो मिट्टियाँ होगी वो एक जैसी मिलेगी। सिंपल सी चीज़ है। होता क्या है कि मिट्टी जब बहुत नई होती है, जब अभी बनी, अभी नई नई बनी होती है मिट्टी, पर्याप्त यानी पर्याप्त ये जो मैच्योर नहीं होगी, परिपक्व नहीं होगी, तो जो मिट्टियां होगी और जो जो उसका मूल सेल होगा उसमें घनिष्ठ संबंध देखने को मिलेगा। काफी जो है वो रिलेशन जो काफी ज्यादा समानता उसमें देखने को मिलती है, क्योंकि अभी अभी जो है वो सेलों से टूटकर बना होता है, तो काफी ज्यादा उसमें जो है आपको सिमिलैरिटी या फिर समानता देखने को मिलती है। ठीक है, तो हमने मूल सेल को देखा कि मूल सेल कैसे उसके खनिज को, कैसे उसके संरचना को प्रभावित करती है मिट्टी के। ठीक है, उसी से उसका निर्माण होता है। अब जो दूसरा है वो है स्थलाकृति, Topography. स्थलाकृति का मतलब क्या है कि आपका पहाड़ी क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र है, या फिर गहराई वाला क्षेत्र है, कैसा क्षेत्र है जहां पे मिट्टी का निर्माण होना है। ठीक है, तो जिस तरह का भी क्षेत्र होगा, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों पे अलग दशाएं होंगी, समतल क्षेत्रों पे अलग दशाएं होंगी, ये सारी चीजें, जो ढाल वाले क्षेत्र होगा वहां अलग दशाएं होंगी। तो स्थलाकृति का मतलब ये समझिए कि ऊंचाई कैसी है, वहां का ढाल कैसा है, ये सारी चीजें। तो जो स्थलाकृतिक विशेषताएं होती है वो अपवाह को प्रभावित करती हैं। जो अपवाह का मतलब कि जो आपका जो पानी का बहाव होता है उसको अपवाह बोलते हैं, जैसे नदियां हो गई, नाले हो गए, ये सारी चीजें। जब अपवाह प्रभावित होंगे तो अपवाह के कारण आपको पता है कि होता क्या है, उसके कारण होता है अपरदन, इरोजन। अपरदन क्या है कि वह प्रक्रिया जिसमें चट्टानों का टूटना होता है, किसके प्रभाव में आकर के, प्रवाहित जल के प्रभाव में आकर के, वायु के प्रभाव में आकर के, हिमानी यानी बर्फ जो ग्लेशियर होता है हिमानी के प्रभाव में आकर के, इन सारे प्रोसेस के कारण अगर टूटती है चट्टानें और छोटी छोटी वो महीन कण में बदलती है तो उसको हम लोग अपरदन बोलते हैं। तो जाहिर सी बात है जब अपवाह प्रभावित होंगे तो अपरदन और उसका जो अपर, अप, ये अपरदन का दर होगा वो भी प्रभावित होगा, और ये क्या करेंगे अंततः मिट्टी के निर्माण की प्रक्रिया को जो है वो प्रभावित करेंगे। कैसे, वो समझते हैं। मान लीजिए कि कोई जगह है वहां पे तीव्र ढाल है, और तीव्र ढाल ये मान लीजिए कि यहाँ पे तीव्र ढाल है, ठीक है, एक तीखा ढाल है यहाँ पे, और यहाँ पे ये मिट्टियों का निर्माण हो रहा है। मान लीजिए कि छोटे छोटे यहाँ पे चट्टानी कण है और मिट्टियों का यहाँ पे निर्माण हो रहा है। लेकिन क्या होगा कि यहाँ पे चूंकि ढालों पे अपरदन की प्रक्रिया ज्यादा होती है, मान लीजिए कि वर्षा हुई, वर्षा के कारण यहाँ पे पानी की बूंदी आएगी, ठीक है, और ये बहा करके इसको जो ऊपर की मिट्टियां होगी उसको बहा करके यहाँ पे ले जाएगी, जिसके कारण यहाँ पे जो मिट्टियां होगी उसका जो उसकी जो परत की मोटाई होगी वो काफी पतली होगी, वो बहुत ज्यादा पतली मात्रा में होगी। <coughs> सॉरी, तो मृदा की परत जो है वो ढालों पे बहुत छिछली होती है, क्योंकि यहाँ पे जो ये जो चट्टानों के छोटे छोटे कण होंगे जो बाद में जो मैच्योर होकर के मिट्टी बनेंगे उसको समय कम मिलेगा, यहाँ पे बहुत कम यहाँ पे टाइम मिलेगा। और आप देखेंगे पांचवा जो फैक्टर है वो टाइम भी है, जितना ज्यादा समय मिलता है मिट्टी जो है उतनी ज्यादा जो है आपका मैच्योर होती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ढालों पे जो मृदा की परत होती है वो छिछली होती है, थिन होती है, यानी पतली होती है। जबकि जो निम्न ढाल होंगे, मान लीजिए कि कोई और ढाल है जो बिल्कुल लो है, ये कोई ढाल है इस तरह का, या फिर कोई सपाट क्षेत्र है, इस तरह का कोई सपाट क्षेत्र है, तो यहाँ पे जो कण होंगे वो लंबे समय तक ठहरेंगे, या यहाँ पे जो कण होंगे वो लंबे समय तक ठहरेंगे, ठीक है। और वो सारी चीजें मैंने आपको जो प्रोसेस बतलाई थी कि वहाँ पे आपका ह्यूमस इकट्ठा होगा, वहाँ पे जो लाइकेंस वगैरह इकट्ठे होंगे, ठीक है, जीव वगैरह रहने शुरू होंगे, तो <clears throat> इसको समय जो है वो काफी ज्यादा मिलेगा, इसको हजारों वर्ष मिल सकते हैं, जिसके कारण यहाँ पे मिट्टी जो है वो काफी मैच्योर बनेगी और यहाँ पे यानी सपाट क्षेत्रों में जो है वो मृदा की परत जो होगी काफी गहरी भी होगी और मोटी भी होगी, ठीक है। जो निम्न ढाल होगी, ये वाला क्षेत्र या फिर सपाट क्षेत्र, यहाँ पे अपरदन की क्रिया क्या क्या होती है, काफी मंद होती है यहाँ, यानी कि ये सारी चीजें बहा कर ले नहीं जाई जाएगी, जिसके कारण क्या होता है यहाँ पे जो मिट्टी के निर्माण के लिए जो दशाएं होती है वो काफी अनुकूल होती है, यहाँ पे निर्माण की अच्छी दशाएं होती है मिट्टी के। तो ये सारे देखे देख रहे होंगे कि स्थलाकृतियों के कारण कैसे प्रभावित हो रहा है। फिर क्या होगा कि जो समतल क्षेत्र होते हैं, सपाट क्षेत्र होते हैं, वहां पे चीका मिट्टी, चीका मिट्टी क्या होता है, जो एकदम चिकनी मिट्टी होती है, जिसमें कण जो है मिट्टी के बहुत एकदम महीन होते हैं, उसको चीका मिट्टी बोलते हैं। तो यहाँ पे जो समतल क्षेत्र होंगे वहां पे और ज्यादा उसको समय मिलेगा, तो वहां पे चिकनी मिट्टी जो है वो उसके मोटे संस्तर यानी मोटे जो है वो सतह का विकास होता है तथा जैव पदार्थों का एकत्रीकरण वहां काफी अच्छा होता है। तो जाहिर सी बात है जब जैव पदार्थों का एकत्रीकरण वहां पे होगा तो उसका जो रंग होगा वो डार्क हो जाएगा, ठीक है, वो उसका जो रंग होगा वो या तो गहरा होगा या तो काला होगा, डार्क, आप सिंपल समझ सकते हैं इस चीज को। जैसे आपने देखा होगा कि कोई पहाड़ी ढाल है, उसके वहां पे नीचे के भाग में आप जब मिट्टियां देखेंगे वहां पे पहाड़ी ढालों पे, तो या तो मिट्टियां लाल होगी वहां पे या तो पीली होगी, मतलब कि लाइट मतलब कलर में होगी वो, ठीक है ना, क्योंकि वहां पे मिट्टी जो है उतनी डेवलप नहीं होती। पर आप आएंगे मैदानी भागों में तो यहाँ पे जैसे आप घास करके उखाड़ कर देखिए तो नीचे जो आपको मिट्टी मिलेगी घा, घास के नीचे, वो क्या होगी, बिल्कुल डार्क कलर में होती है, ठीक है, गहरे रंग में होती है, या फिर ब्लैक भी आपको दिखेगी। क्यों? क्योंकि वहां पे जो जैव पदार्थों की मात्रा है वो अच्छी खासी पाई जाती है। तो आपको आपको समझ में आ रहा होगा आई थिंक। वही क्या हो सकता है कि आप और जो तरीके से स्थलाकृति कैसे प्रभावित करेगी, मान लीजिए कि जो मध्य अक्षांशों में क्षेत्र है, मध्य अक्षांश क्या होता है कि जो ग्लोब पे यहाँ पे आपको जो 30 डिग्री से लेकर के 60 डिग्री तक का क्षेत्र है उसको मध्य अक्षांश का क्षेत्र बोलते हैं। तो वहां मान लीजिए कि कोई ढाल है जिसका मुख जो है वो, जिसका जो फेस है वो दक्षिण की तरफ है, जहां पे सूर्य की किरणें पड़ रही है, और एक ढाल है जिसका मुख है, फेस है उत्तर की तरफ है, जहां पे सूर्य की किरणें नहीं पड़ रही है। तो दोनों जगह पे जो वनस्पति होगी और जो मिट्टियां होगी उसकी दशाएं जो है वो अलग अलग होगी। जहां पे सूर्य की किरणें पड़ेगी वो थोड़ा गर्म होगा, ठीक है, तो वहां पे मिट्टियां अलग प्रकार की पाई जाएगी। क्यों? क्योंकि गर्म क्षेत्रों में थोड़ा मिट्टियों में जैव ये जैव क्रियाओं की जो मात्रा होती है वो ज्यादा होती है, तो ह्यूमस की मात्रा यहाँ पे कम होगी। वहीं जो जहां पे सूर्य की किरण नहीं पड़ेगी जिस ढाल पे, वहां पे मिट्टियां ये ठंडी होगी और वहां पे नम होगी। तो जाहिर सी बात है जहां पे मिट्टियां ठंडी होती है वहां पे जैविक क्रियाएं थोड़ी स्लो होती है, मंद होती है, तो वहां पे ह्यूमस की मात्रा आपको ज्यादा मिल सकती है। तो यानी कि वहां पे अन्य प्रकार की मिट्टी और वनस्पति आपको देखने को मिलती है। सॉरी, तो दो फैक्टर हमने देखे, एक कौन, एक तो मूल पदार्थ और दूसरा था आपका स्थलाकृति, तीसरा है जलवायु, Climate. तो जब भी हम जलवायु शब्द को बोलते हैं तो इनडायरेक्टली हम दो शब्द को इनडायरेक्टली हम लोग बोलते हैं। क्या क्या, एक तो वर्षा, एक होता है तापक्रम। यानी कि वर्षा और तापक्रम को सम्मिलित रूप से ही हम लोग जलवायु बोलते हैं। किसी स्थान की अगर जलवायु आपसे कोई पूछे तो उसका मतलब है कि वो आपसे वहां पे वर्षा का जो पैटर्न है वो पूछ रहा है और तापमान किस तरह का है वहां पे वो पूछ रहा है, ठीक है। तो क्या होती है कि जो मृदा के विकास में जो शामिल जो जलवायु तत्व है उसमें जो प्रमुख है वो है वर्षा और तापक्रम। वर्षा में क्या क्या हम लोग देखेंगे कि उसकी जो बारंबारता है, यानी कि वर्षा जो है वो महीने में एक बार हो रही है, दिन में एक बार हो रही है कि साल में एक बार हो रही है, ठीक है। उसकी अवधि यानी कि एक घंटे हो रही है या एक मिनट हो रही है या पांच मिनट हो रही है। तो उसमें नमी कैसा है, वहां पे नमी की मात्रा कितनी है, वाष्पीकरण कैसा है, खूब टेम्परेचर वाला एरिया है तो वाष्पीकरण ज्यादा होगा, आर्द्रता वहां पे कैसी है, ये सारी चीजें उसमें हम लोग देख, देखते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें जो है वहां पे मिट्टी के निर्माण को प्रभावित करते हैं। कैसे अभी देखेंगे आप लोग। फिर तापक्रम में, तापक्रम में क्या है कि मौसमी विभिन्नता कैसी, यानी कि जैसे भारत में जैसे देखते हैं तो तापक्रम में मौसमी मौसमी विभिन्नता पाई जाती है, बिल्कुल पाई जाती है। जैसे कि आपका जो दिसंबर है उसमें टेम्परेचर काफी कम होता है, वहीं पे जो जून है वहां पे टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है, तो मौसमी विभिन्नता हो गया। दैनिक विभिन्नता होती है, हाँ बिल्कुल होती है। जो रेगिस्तानी क्षेत्र है वहां पे दिन में टेम्परेचर काफी ज्यादा होगा और रात में टेम्परेचर काफी कम होगा, तो वहां पे दैनिक विभिन्नता उसको बोलेंगे। तो ये सारी चीजों के कारण जो है वो, यानी जलवायु के कारण आप कहें इन शॉर्ट, तो मिट्टियों के निर्माण में जो है वो वो नियंत्रित, ये सारी चीजें मिट्टी के निर्माण को नियंत्रित करती है, ठीक है। अब देखिए जहां पे वर्षा होगी वहां पे मिट्टी में नमी पाई जाएगी, और जब मिट्टी में नमी होगी तो ये क्या करेगी, जब देखिए सूखी मिट्टी में क्या होती है कि जैविक क्रियाएं जो है या फिर रासायनिक क्रियाएं वो संभव नहीं होती, लेकिन जब मिट्टी में नमी पर ऐड हो जाएगी, उसमें जुड़ जाएगी, तो इससे के कारण क्या होगा कि जो वहां पे जैव रासायनिक क्रिया होंगे वहां पे शुरू हो जाएंगे, ठीक है, प्रारंभ होंगे। फिर वहीं पे जहां पे वर्षा बहुत ज्यादा अधिक होगी तो वहां पे देखेंगे कि किस प्रकार मिट्टी प्रभावित होती है। अब मान लीजिए कि कोई क्षेत्र है जहां पे बहुत ज्यादा मात्रा में वर्षा हो रही है, तो वर्षा के कारण जो मिट्टी में उपस्थित खनिज होंगे जो ऊपरी लेयर्स में, मान लीजिए कि ऊपरी लेयर्स में, मैं यहाँ पे कोई और बना देता हूं, यहाँ पे ये ऊपरी लेयर्स है, फिर नीचे आपका लेयर्स है ये सारी, ठीक है। तो ऊपर के लेयर में कोई खनिज हो, जैसे लोहा हो सकता है, आयरन हो सकता है, सिलिका हो सकता है, तो ये इन खनिजों का वर्षा के कारण क्या होगा कि अधोमुखी नीचे की ओर संचलन होता है, और यहां से खनिज क्या होता है कि वर्षा के जल के साथ वो प्रवाहित होकर के नीचे वाली परत में शिफ्ट होना शुरू होते हैं, ऊपर की परत को छोड़ करके यहाँ पे, जैसे यहाँ पे पहले मान लीजिए एफ पाया जा रहा होगा तो यहाँ पे आ जाएगा, इस परत में आ जाएगा, ठीक है। यानी कि जो खनिज होगी वो मृदा की ऊपरी परत को छोड़ करके निचली परत में जमा होती है, और ये प्रक्रिया को कहते हैं निक्षालन। निक्षालन का मतलब है कि खनिजे जल में घुल करके जो है वो ऊपरी परत से नीचे की परत में अगर स्थानांतरित हो जाए तो उस प्रक्रिया को हम लोग निक्षालन बोलते हैं।
अब जब नीचे की ओर संचलन होगा अर्थात निछालन होगा तो इसके कारण मृदा के विभिन्न संस्तरों यानी विभिन्न लेयर्स का जो है वो निर्माण होता है। ये जो आप लेयर्स देख रहे हैं उसके निर्माण में काफी बड़ी भूमिका जो है वो लीचिंग की है, निछालन की है। इसी कारण से जो है वो खनिज जो है यहाँ पे पाई जाती है, क्योंकि खनिज यहाँ पे पहुंचेगी कैसे, जल के माध्यम से पहुंचती है, ठीक है। तो ये अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में हो गया। वहीं अगर मानिए कि कोई वैसा जल क्षेत्र है जहां पे काफी कम वर्षा होती है, शुष्क जलवायु वाला क्षेत्र है, तो वहां पे टेम्परेचर अधिक होगा, और टेम्परेचर अधिक होने का कारण क्या है कि वहां पे इवेपोरेशन यानी कि वाष्पीकरण काफी ज्यादा होगा। तो अब एक उल्टी प्रक्रिया होगी, ठीक है। जो निछालन हो रहा था ऊपर से नीचे आ रहा था, अब क्या होगा कि ये नीचे से ऊपर की तरफ जो है वो जल का जो है वो प्रवाह होगा। कैसे? यहाँ पे क्या होता है कि जब तापमान अधिक होगा, वाष्पीकरण अधिक होगा, तो जो भी यहाँ पे आपका मॉइस्चर होगा, जो भी नमी होगी, बिल्कुल जो है वो उड़ जाएगा वाष्पीकरण के कारण। नीचे का, नीचे में पा, कुछ पानी पाई जाती है, जैसे आपका जो आप हैंडपंप के द्वारा जो पानी निकाल कर पीते हैं वो मिट्टी के अंदर पाया जाता है, नीचे पाया जाता है, और मिट्टी में कुछ नमी भी होती है, यहाँ पे बरकरार होगी नमी। तो ये नमी क्या होगी, ता, उच्च तापमान के कारण धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ेगी, ठीक है। इसके इस, इस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं केशिका प्रक्रिया, कैपिलरी एक्शन। कैपिलरी एक्शन जैसे आप, आपने देखा होगा कि आप किसी कपड़े को तेल में डुबाते हैं, ये कोई कपड़ा है, इसको आपने यहाँ पे तेल में डुबाया, लेकिन ये वाला पोर्शन नहीं डुबाया था, पर क्या होगा कि तेल इसमें चढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये जिस प्रक्रिया के तहत चढ़ता है उसको केशिका क्रिया बोलते हैं। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा, तो ज्योग्राफी में भी अप्लाई होता है, ठीक है। केशिका क्रिया के कारण मिट्टी में जो है पानी नीचे से ऊपर की ओर चढ़ना शुरू होगी, और अंत में क्या करेगी कि यहाँ पे पानी के साथ क्या होता है कि जब आप किसी बर्तन में आप चूल्हे पे पानी गर्म करते होंगे तो ये पानी इससे जब उड़ जाती है बिल्कुल, तो देखेंगे कि आप उसमें एक सफेद जैसी परत उसमें छूट जाती है, सफेद जैसी चीज। वो क्या होता है एक्चुअली, वो लवण होता है या नमक होता है वो, ठीक है। तो ये भी जब पानी ऊपर आएगा तो अपने साथ जो है जो उसमें लवण हो गए, यहाँ पे तो पानी आकर के वो वाष्पीकृत हो जाएगा, और वाष्पीकृत होने के कारण क्या होगा, उसके जो लवण होंगे वो ऊपरी परत में क्या करेगा, वो छोड़ देगा, ठीक है। जिसके कारण जो ऊपरी परत होगी, मृदा की ऊपरी परत, वहां पे लवणता जो है बढ़ेगी, यानी कि जो केशिका क्रिया है उससे मिट्टी में लवणता की मात्रा बढ़ती है। तो दो प्रक्रियाएं हो सकती है, एक अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्र में निछालन होगा, और जो जो शुष्क क्षेत्र है वहां पे केशिका क्रिया होगी जिससे उसकी लवणता बढ़ती है। ये सारी चीजें तो ये जलवायु के कारण होता है। फिर फिर क्या करती है कि अगर तापमान कहीं पे कम और कहीं पे ज्यादा हो, ठीक है, तापमान में अगर विभिन्नता होती है तो वहां पे जो जैविक और रासायनिक क्रियाएं होती है उसमें भी विभिन्नता पाई जाती है, वो भी डिफरेंट वहां डिफरेंस हो जाता है उसमें। जैसे अगर कोई गर्म जलवायु का क्षेत्र है तो जहाँ जो जलवायु गर्म होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा, वहां पे जैविक और रासायनिक क्रियाएं जो होती है वो काफी ज्यादा मात्रा में होती है। और अगर तापमान गिरे तो ये जो जैविक क्रियाएं होगी इसमें कमी आनी शुरू हो जाएगी। ठंडे क्षेत्रों में जैविक क्रियाएं क्या होती है, काफी मंद होती है। इसीलिए आप देखेंगे कि जो ठंडे क्षेत्रों में पत्तियां वगैरह गिरती है वो सड़ती नहीं है, और यहाँ पे ह्यूमस की मात्रा जो है वो काफी ज्यादा हो जाती है। वहीं जो गर्म क्षेत्र होंगे वहां पे ह्यूमस आपको काफी कम मिलेगा। क्यों? क्योंकि जैसे पत्तियां मिलेगी वहां पे गिरेगी वो तुरंत सड़ जाएंगे, मतलब तुरंत नहीं कि दो मिनट में सड़ जाए, मतलब जल्दी ही, इसके अपेक्षा काफी जल्दी सड़ेंगे, और वहां पे ह्यूमस की मात्रा काफी कम होती है। क्या होती है अभी एग्जैक्टली हम लोग अगले वाले में देखते हैं। तो ये जलवायु हो गया। अब है चौथा जो फैक्टर है वो है जैविक क्रियाएं, Biological activity.
इसमें क्या होता है कि जो भी या तो जीवित जीवों के द्वारा हो या फिर पौधों के द्वारा हो, वो सारी क्रियाओं क्रियाओं को जो है Biological activity में हम लोग रखते हैं। वो कैसे प्रभावित करती है? मान लीजिए कि मिट्टी पे जो वनस्पति आवरण है, ठीक है, जो पेड़ पौधे वहां पे है, जो जीव वहां पे रहते हैं, वो क्या करते हैं कि मिट्टी में जैव पदार्थ को ऐड करते हैं। क्यों? जब वो मरते हैं, सड़ते हैं वहां पे, तो जैव पदार्थ उसमें ऐड होता है। जो नमी धारण की क्षमता है उसको बढ़ाती है वहां पे। मैंने बताया कि जो छोटे छोटे चूहे होंगे, गिलहरियां होंगे, जो कुरेदने वाले जीव होंगे, वो पोरस बनाएंगे उसको, मिट्टी को बार बार ऊपर लाएंगे, जो केचुए होंगे, उससे क्या होती है, उसकी नमी धारण करने की क्षमता बढ़ती है। या फिर जो और कुछ बैक्टीरिया वगैरह होते हैं उसमें क्या करते हैं कि नाइट्रोजन वगैरह को जो है वो फिक्स करते रहते हैं। तो ये सारे जोड़ने में जो है वो मिट्टी में सहायक होते हैं। और इससे क्या होता है कि मिट्टी जो है और ज्यादा मैच्योर होगी, इंप्रूव होगी, ठीक है। तो मिट्टी के निर्माण को एक तरह से ये लोग प्रभावित करते हैं। जो मृत पौधे होंगे जब वो मरेंगे तो मिट्टी में क्या करेंगे, ह्यूमस को ऐड कर देंगे, ठीक है, ह्यूमस प्रदान करते हैं वहां पे। मैंने आपको डिस्कस किया, ये देखिए जो पत्तियां हो गई सड़ती गलती है वहां पे, तो उससे ह्यूमस बनता है। अब जब ये पत्तियां ये पत्तियां जब सड़े गलेगी तो सड़ने गलने के दौरान जो है कुछ अम्ल उससे निकलते हैं, कुछ जैविक अम्ल जो है वो निकलते हैं, और ये ये ह्यूमस बनने के दौरान मतलब कि ये जैविक अम्ल बनेंगे। और ये जो जैविक अम्ल होंगे वो जो मृदा के मूल पदार्थ होते हैं, यानी जो पेरेंट रॉक या मटेरियल, ये मटेरियल होता है, यानी कि जो चट्टान होते हैं उसमें जो खनिज होते हैं वो उसको क्या करती है, घुलाती है और उसका वियोजन करती है, उसमें सहायता करती है, और फिर ये मिट्टी के निर्माण को फिर ये धीरे धीरे आगे जो है वो आगे प्रसारित करेंगे। फिर जैसे ठंडी जलवायु है तो उसमें ह्यूमस ह्यूमस जो है वो ज्यादा मात्रा में होगी। क्यों? क्योंकि वहां पे जैविक क्रियाएं जो है वो धीमी होती है, और जैविक क्रियाएं धीमी होने के कारण जो बैक्टीरियल एक्टिविटी है, जो आपका बैक्टीरियल वृद्धि है, वो भी धीमी होगी। जैसे कि टुंड्रा जलवायु है, तापमान वहाँ काफी कम है, और तापमान काफी कम होने के कारण अगर ये ये पत्तियां गिरेंगी पेड़ पौधे के तो वो वियोजित नहीं होगी। वियोजित मतलब होना डिग्रेडेड होना, और अवियोजित का मतलब उसका सड़ना गलना नहीं होगा वहां पे उतनी तेजी से। तो अवियोजित जैविक पदार्थ वहां पे ज्यादा होंगे, और जिसके कारण पीट का जो है वो संस्तर विकसित हो जाएगा। पीट का मतलब जो सड़े गले पदार्थ होते हैं उसको हम लोग पीट बोलते हैं। जैसे पीट, सड़े गले पदार्थों का इस्तेमाल हम लोग खेतों में खाद के रूप में करते हैं, तो उसको भी पीट आप कह सकते हैं। तो ये पीट का संस्तर वहां पे विकसित हो जाता है जो कम सड़े गले पदार्थ होते हैं, ठीक है। वही जो आपका जो जो आपका जहां पे टेम्परेचर ज्यादा होगा, जो जहां पे आर्द्र जलवायु होगी, जहां पे वर्षा ज्यादा होगी, जैसे कि जो भूमध्य रेखीय जलवायु है, जो विषुवत रेखा के आसपास जो जलवायु पाई जाती है, वहां पे क्या होगा कि जो बैक्टीरियल वृद्धि है काफी ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि जैविक क्रियाएं वहां वहां पे होती है ज्यादा, बैक्टीरिया ये आपका बायोलॉजिकल प्रोसेस, जिसके कारण वहां पे जैसे ही ये पत्तियां वत्तियां गिरेगी तो ये मृत वनस्पति है वो काफी शीघ्रता से जो है वो वो ऑक्सीकृत हो जाएगी, ऑक्सीडाइज हो जाएगी, जिसमें मृदा में जो है जिसके कारण ह्यूमस की मात्रा जो है वो काफी कम रहेगी, ठीक है। तो ये सारी चीज जो ठंडे प्रदेश है, आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो ठंडे प्रदेश से टुंड्रा जलवायु वाले क्षेत्र, वहां पे ह्यूमस की मात्रा जो है वो ज्यादा होगी, और जो गर्म प्रदेश है वहां की ह्यूमस की मात्रा जो है वो काफी कम होगी। बस इतना आपको ध्यान रखना है।
फिर जो बैक्टीरिया है, कुछ प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं, वो मिट्टी में क्या करते हैं कि हवा से जो गैसीय नाइट्रोजन होते हैं वो उसको प्राप्त कर लेंगे, और चूंकि जो हवा में जो गैसीय नाइट्रोजन है वो पौधों के लिए उतना फायदेमंद नहीं होता, वो क्या करते हैं कि उसको रासायनिक रूप से जो बैक्टीरिया है उसको परिवर्तित कर देंगे, जिस जो पौधों के लिए क्या होते हैं, उपयोगी होते हैं, और इसका उपयोग जो है वो पौधों के लिए किया जाता है। तो ये जो हवा में का नाइट्रोजन है वो उसको पौधों के लायक जो बना देता है, उस प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं, या फिर मिट्टी में जो उसको स्थिर कर दे तो उस प्रक्रिया को बोलते हैं नाइट्रोजन स्थिरीकरण या फिर नाइट्रोजन निर्धारण इसको बोलते हैं। दोनों शब्द में कोई, या फिर अंग्रेजी में नाइट्रोजन फिक्सेशन इसको बोलते हैं। जैसे कि राइजोबिया नामक एक बैक्टीरिया होता है, आप, आपको पता है कि जो दलहन के पौधे होते हैं उसकी जड़ों में ये पाया जाता है, और ये पौधों में क्या करता है कि पौधों के लिए जो लाभकारी नाइट्रोजन होता है वो हवा से लेकर के मिट्टी में क्या करेगा, वो फिक्स करता है, ठीक है, तो वो मदद करता है इस तरह से। और ये क्या कर रहा है आपका, देख, देख रहे हैं, मिट्टी को जो है वो और इंप्रूव कर रहा है, मृदा को समृद्ध कर रहा है। वहीं कुछ और जो जीव होते हैं, जैसे चींटी हो गया, दीमक हो गया, कृंतक हो गया, ये जो जीव जो होते हैं वो बार बार मिट्टी को ऊपर नीचे करते रहते हैं, जिसके कारण मिट्टी में जो है वो हवा का प्रवेश अच्छा होता है, फिर मिट्टी में जल धारण की क्षमता बढ़ती रहती है। वहीं केचुए जो है वो मिट्टी खाते हैं। जब केचुए मिट्टी खाएंगे तो जो मिट्टी उसने खाई उसका जो रासायनिक संगठन होगा, उसमें जो रसायन होंगे, और जो मिट्टी वो खा करके जो बाहर शरीर से निकालता है उसका जो गठन होगा, रसायन होगा, वो बिल्कुल क्या होता है, बदल जाता है, और मिट्टी जो है और ज्यादा जो है वो अच्छी बन जाती है, ठीक है, वो मिट्टी को और अच्छा बनाता है। तो ये जैविक क्रिया में होगा। तो ये चार चीजें हमने देखी। पांचवा जो कारक है वो है समय। टाइम भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है मिट्टी को बनाने में, मिट्टी का निर्माण करने में उसको, ठीक है, या फिर मिट्टी के निर्माण को नियंत्रित करने में। होता क्या है कि जितना ज्यादा समय मिलेगा, टाइम की मात्रा जितनी ज्यादा होगी, मिट्टी जो है उतनी ज्यादा जो है वो मैच्योर होती है, उतनी ज्यादा विकसित होती है, ठीक है। तो जो मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया में लगने वाला जो समय अवधि है वो मृदा की परिपक्वता एवं उसके संस्तर के विकास का जो है वो निर्धारण करती है। संस्तर मतलब ये सारे जो लेयर्स है वो मृदा के संस्तर या फिर होराइजन है, ठीक है, ये सारे वो सारी चीजें। जैसे ऊपर ये आप याद कर लीजिए, आपको पूछा जाएगा ये कि सबसे ऊपर जो है वो ओ लेयर होता है जहां पे आपको ज्यादातर जैविक पदार्थ होंगे, ठीक है। फिर उसके बाद ए लेयर होता है जहां पे आपका जो थोड़े बहुत खनिजे होंगे और जैविक पदार्थ भी थोड़े बहुत मात्रा में मिलते हैं। नॉर्मली जो है वो पेड़ पौधे यहाँ तक उगते हैं। अगर ये चीजें मैं यहाँ पे काट करके अलग कर दूं तो उसके बाद कह सकते हैं कि जो बंजर जमीन होती है वो वहां पे बी से शुरू होता है, ठीक है। तो बी जब बी लेयर के बाद अगर हम पौधे इस पे रोपे तो वहां पे सपोर्ट नहीं करेगा इस प्लांट लाइफ को, ठीक है। तो जो भी, फिर उसके बाद बी लेयर आता है, उसके बाद आपका सी लेयर आता है, उसके बाद आर लेयर आता है। आर लेयर वही है जो सबसे जो पहला जो चट्टान होंगे शुरुआत में, यहीं से मिट्टी का निर्माण जो है शुरू होता है और बढ़ते बढ़ते देखिए इतने लेयर्स का जो निर्माण, निर्माण होता है। जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं यहाँ पे आप, आपको छोटे छोटे कण मिलेंगे, फिर कणों की मात्रा जो आकार जो है वो कणों का आकार बढ़ता जाता है, ठीक है। तो जैसे जैसे नीचे जाइएगा कणों का आकार जो है वो बढ़ता जाता है, ध्यान रखिएगा इस चीज को। और ऊपर में सबसे महीन कण होंगे।
तो यानी कि जितना ज़्यादा समय मिलेगा मिट्टी को, मिट्टी उतनी ज़्यादा परिपक्व होती है और उसमें जो संस्तर का विकास होता है, इन लेयर का, लेयर्स का जो विकास होता है वो उतनी ज़्यादा अच्छी मात्रा में होता है। मृदा तभी परिपक्व होती है जब मृदा निर्माण की सभी प्रक्रियाएं लंबे समय तक कार्य करें। जितनी आपने प्रक्रियाएं देखी मृदा निर्माण की, वो अगर एक लंबे समय तक कार्य करती है तो मृदा का जो निर्माण होता है वो एक परिपक्व मृदा का निर्माण होता है। थोड़े समय पहले मान लीजिए कि कोई मिट्टी है वो अभी हाल फिलहाल में बनी है, जैसे मान लीजिए कि नदी आई, ठीक है, नदियों के द्वारा बहा करके लाई गई मिट्टी, जैसे जो नवीन जलोढ़ मिट्टी होती है वो मिट्टी मान लीजिए, या फिर जो हिमानी टिल होती है उससे जो मिट्टी बनती है, उससे जो विकसित मृदाएं होती है। हिमानी टिल क्या होते हैं? जो पहाड़ों पे जो ग्लेशियर होते हैं, तो ये जब ग्लेशियर जो मूव करते हैं, यहाँ से संचालित होते हैं, तो अपने साथ चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़ों को जो भी लेकर के वहां से मूव करते हैं। फिर क्या करेंगे, जब ये चट्टानों के बड़े बड़े टुकड़े जब साथ में प्रवाहित होंगे ये हिमानी के, तो वो क्या करेंगे, ये घिस घिस करके छोटे छोटे कणों में बदल जाते हैं। तो ये कण को ही हम लोग हिमानी टिल बोलते हैं या फिर ग्लेशियल टिल बोलते हैं। तो इससे फिर ये, ये भी इससे मिट्टी बनती है। तो ये सारे मिट्टियां जो होती है, या तो नई जो जलोढ़ मिट्टी हो या फिर हिमालय टिल से निर्मित जो मिट्टी हो, ठीक है, वो युवा मानी जाती है, वो काफ़ी युवा मिट्टी मानी जाती है। और उसमें जो होता है, ये जो होराइजन आप देख रहे हैं इतने सारे, उसमें जो संस्तर होते हैं उसका अभाव होता है, या फिर अगर होगा भी तो काफ़ी कम विकसित, एक, एक या दो लेयर आपको मिलेगा। जैसे आप जाएंगे जो बाढ़ वाले क्षेत्र होते हैं, ठीक है, जो नए बाढ़ के मैदान होते हैं, वहां पे जो आप देखेंगे जो मिट्टियां आती है उसमें ये लेयर्स आपको नहीं मिलेंगे, ठीक है, या फिर मिलेंगे तो एक दो लेयर्स मिल सकते हैं, क्योंकि वो युवा मिट्टी मानी जाती है। और चूंकि उसमें समय अभी कम हुआ है तो उसमें लेयर्स को बनने में क्योंकि समय लगता है, तो भी वहां पे उतनी ज़्यादा डेवलप नहीं होती चीज़ें। अब अगर आपसे कोई पूछे कि मिट्टी को बनने में कितना समय लगता है, तो ऐसा कोई निर्धारित समय अवधि क्या है वो नहीं है कि मिट्टी में, मिट्टी के विकास में या उसके परिपक्वता में कितना समय लगता है। हजारों वर्ष लग सकते हैं, लाखों वर्ष भी लग सकते हैं, या फिर कुछ सैकड़ों वर्षों में भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि ये जो प्रोसेस हमने देखा मिट्टी के निर्माण का, वो कितनी ज्यादा तीव्र गति से वहां पे सक्रिय है, उस पर डिपेंड करता है ये। तो ये था आज का लेक्चर। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो thank you, thanks for watching, thank you.
अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, हमसे जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे वाले बटन को ज़रूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो वो सीधे आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य विद्यार्थियों को भी इससे फ़ायदा पहुंच सके।